हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज की इस वीडियो में हम कैप्चा टाइपर्स वेबसाइट के बारे में रिव्यू करने वाले हैं, जो इस वेबसाइट का नाम है captcha typers. Because captcha website पर वीडियो बनाने के लिए मुझे काफ़ी लोगों के मैसेज आ रहे थे, कुछ परमानेंट सब्सक्राइबर ने भी रिक्वेस्ट की थी यह वीडियो बनाने के लिए, तो यह वीडियो उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे कि हमें कैसे यहाँ पर वर्क करना है और कैसे पे आउट लेना है, क्योंकि कैप्चा पर वर्क करना लोगों को काफ़ी इजी लगता है और इस पर काम करना भी काफ़ी इजी होता है। ठीक है, तो हम यहाँ पर देखेंगे कि हमें कैसे यहाँ पर कैप्चा फिलअप करने हैं और यहाँ पर रजिस्टर कैसे करना है आपको, वो आप लोग काफ़ी ध्यान से देखिएगा, क्योंकि यहाँ पर रजिस्टर करना, यहाँ पर दो बार रजिस्टर करना होता है आप लोगों के लिए। ठीक है, और यहाँ पर वर्क करने के लिए और पे आउट लेने के लिए दोनों ही आइडिया आपको एक ही वेबसाइट पर बनानी होती है। ठीक है, तो चलिए हम यहाँ पर देख लेते हैं कि हमें यहाँ पर कैसे रजिस्टर करना है। तो यहाँ पर जब आप किसी भी क्रोम पर, मतलब जब आप ये डालेंगे वेबसाइट कैप्चा टाइपर्स, तो आपके लिए ऐसा इंटरफेस शो होगा और आप यहाँ पर रजिस्टर पर क्लिक करके आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करेंगे। ठीक है, जैसे ही आप यहाँ पर रजिस्टर पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा जहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी देना पड़ेगा, आपको यूज़र नेम देना पड़ेगा, पासवर्ड, और फिर आपको वही पासवर्ड यहाँ पर रिपीट करना है। ठीक है, तो जैसे ही आप यहाँ पे फिलअप कर लेंगे, मैंने यहाँ पे अपनी सारी एंट्री फिलअप कर दी है और इसके बाद I am not I am not robot पर क्लिक करना है और उसके बाद सबमिट पर क्लिक कर देंगे। ठीक है, तो जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपके पास एक ईमेल आया होगा, आपको अपना ईमेल चेक करना है। तो हम अपना पहले ईमेल चेक करेंगे और ईमेल पर आने के बाद देखा होगा आपने कि आपको जो भी आपके पास ईमेल आया है उस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आप जो नीचे यहाँ पर आपका यूज़र नेम दिया होगा, जिस जिस नाम से भी आपने किया होगा, और वहाँ पर नीचे लिंक दी हुई है, तो आपको इस लिंक पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप इस वाले पेज पर आ जाएंगे। ठीक है, यहाँ पर आप देख चुके हैं क्या लिखा हुआ है, योर अकाउंट एक्टिवेट सक्सेसफुली। ठीक है, तो जो आपका अकाउंट है वो सक्सेसफुल हो चुका है, क्रिएट हो चुका है। इसके बाद आपको यहाँ पर लॉगिन करना है। ठीक है, लॉगिन करेंगे, आपने जो यूज़र नेम पासवर्ड वगैरह दिया है तो वो आप यहाँ पर डालेंगे। यदि आप पासवर्ड भूल चुके हैं तो फॉरगेट पासवर्ड करके भी आप अपना पासवर्ड ले सकते हैं। ठीक है, अभी यहाँ पे क्या करना है, हमें अपना यूज़र नेम और पासवर्ड देना है जो कि हम लोगों ने अभी बनाया था इससे पहले। तो यहाँ पर यूज़र नेम और पासवर्ड दे के यहाँ पर हम सबमिट कर देंगे। जैसे आप सबमिट करेंगे तो आप इस वाले पेज पर आ जाएंगे। ठीक है, तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि ऐसा इंटरफेस शो होगा जहाँ पर आपके लिए आ, ये रेट वगैरह दिया रहेगा कि यूएसडी का क्या रेट चल रहा है अभी, और यहाँ पर रजिस्टर करना कितना, मतलब कैसे करना है, फ्री है। और यदि आपसे यहाँ पे ये भी लिखा हुआ है कि यदि आपसे कोई इसके बदले पैसे मांगता है तो आपको पैसे नहीं देना है, क्योंकि यहाँ पर रजिस्टर करना, वर्क करना बिल्कुल फ्री है। ठीक है, तो क्या करना है कि हम यहाँ पर पहले नीचे देख लेंगे कि एक यूएसडी का कितना रेट चल रहा है। तो अभी सेवेंटी टू चल रहा है, कितना सेवेंटी टू रुपीज़ यहाँ पर चल रहा है। और यहाँ पे आपको कितने कैप्चा फिलअप करने पर आपको कितना मिलेगा तो वो भी यहाँ पे दिया हुआ है, क्योंकि लोगों का यही क्वेश्चन रहता है कि हमें कितने कैप्चा फिलअप करने हैं, उसके बाद हमें कितनी सैलरी मिलेगी या फिर कितनी उन्हें इनकम होगी। ठीक है, तो हम यहाँ पे जितना वर्क करेंगे हमें उतनी ही इनकम होती है। ठीक है, यहाँ पे प्राइस वगैरह दिया रहता है कि कितना प्राइस चल रहा है और नॉर्मल कैप्चा प्राइस कितना चल रहा है वो भी यहाँ पे दिया रहेगा। तो आप यहाँ पे सारा सब कुछ देख सकते हैं, ठीक है, कि कितने कैप्चा फिलअप करने होंगे तब आपको कितने इनकम होगी। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ सौ पचास कैप्चा फिलअप करने से हमें अच्छी खासी अर्निंग होती है, तो नहीं, क्योंकि इसमें हमें टाइम भी कम देना होता है और जितना हम टाइम देंगे उतनी ही हमारी इनकम होती है। ठीक है, तो इसके बाद हम यहाँ पे देख चुके हैं। इसके बाद हम ऊपर जाएंगे और यहाँ पे लिखा होगा कुछ, तो वहाँ पर हमें उस पर क्लिक करना है। ठीक है, तो हम पहले ऊपर जाएंगे, हम ऊपर देखेंगे। ठीक है, तो आप लोग यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पर आपको अर्निंग करनी है और कैसे फिलअप करना है कैप्चा वो आप सब लोगों को आता है, तो वो वो भी मैं बताऊंगी जिन लोगों को नहीं आता है, जिनको आता है तो वो भी यहाँ पे देख लें। और हमें यहाँ पे एम्प्लॉय मास्टर पर क्लिक करना है। ठीक है, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो हमारे लिए यहाँ पे फिर से एक और आईडी बनाने के लिए कहता है। तो हमने पहले कहा था, यहाँ पे हम लोगों ने देखा था कि टू आईडीज़ हमें लोगों को बनानी है। एक आईडी जो हम लोगों ने पहले बनाई उस पर हमें पेमेंट लेना होता है और जो दो दूसरी आईडी है इस पर हमें वर्क करना होता है। तो इस वाली आईडी पे हमें फिर से यूज़र नेम पासवर्ड आपको डालना है। यहाँ पर आप वही सेम भी डाल सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि आप सेम नहीं डाल सकते, बस थोड़ा सा चेंजेस कर दीजिए। तो यहाँ पर हम फिर से यूज़र नेम आईडी पासवर्ड वगैरह डाल के यहाँ पर सबमिट कर देते हैं। ठीक है, सबमिट करेंगे तो उसके बाद आपके पास फिर से एक ईमेल आया होगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं सक्सेसफुली आ गया है। तो आप फिर से अपना ईमेल चेक करेंगे और ईमेल चेक करने पर वहाँ पर भी आपको एक लिंक होगी। ठीक है, तो ये हमने खोल लिया है, अपनी ईमेल ईमेल पर आ गए हैं और यहाँ पर आपको जो ईमेल आया है तो आप फिर से सेकंड वाला लिंक खोलेंगे और यहाँ पे एक लिंक दिया हुआ है तो आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस लिंक पर नीचे जो लिंक दी हुई है इस पर आप क्लिक करेंगे तो वापस हम उसी पेज पर आ जाएंगे और हमें यहाँ पर फिर से लॉगिन करना पड़ेगा। ठीक है, तो हम यहाँ पर आ चुके हैं और ऐसा नहीं है कि आप लोगों को पेज सेम दिख रहे होंगे कि पहले वाला भी ऐसे ही दिख रहा था और दूसरा वाले भी ऐसे ही दिख रहा है, लेकिन ये यहाँ पर दो आईडी ही बनाने पर आपको पहले में भी ऐसे ही आएगा और सेकंड वाले में भी ऐसे ही आएगा। ठीक है, लेकिन वर्क आप तभी कर पाएंगे जब आप दूसरी वाली आईडी बनाएंगे। ठीक है, तो इसमें हमें जो दूसरी आईडी बनाई है फिर से हमें इसमें लॉगिन करना और पहली वाले को हमें लॉग आउट करना होता है, तब हम सेकंड वाले यहाँ पे लॉगिन कर पाएंगे। तो फर्स्ट वाले को हम यहाँ से लॉग आउट कर देते हैं। लॉग आउट करने के बाद हम फिर से अपने आईडी जो सेकंड वाली बनाई थी उसको हम यहाँ से लॉगिन करेंगे और यहाँ पर अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के हम अपने पेज पर आ जाएंगे जहाँ पर हमें वर्क करना है, ठीक है। तो इस वाले पेज पर हम आ जाएंगे। आप चाहें तो अपना पासवर्ड सेव करके भी रख सकते हैं, ठीक है। सेव करने का भी ऑप्शन आता है। और ये कैप्चा आप देख सकते हैं कि कैप्चा आपको कैसे फिलअप करना है और ये वर्क आप अपने फ़ोन पर भी कर सकते हैं। तो फ़ोन के लिए भी ऑप्शन है, मैं आपको आगे बताऊंगी कि आपको फ़ोन पर कैसे करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ऊपर ऊपर जो शो हो रहा होगा कैप्चा एंट्री, तो आप यहाँ पर कैप्चा एंट्री पर करेंगे, ठीक है। आप यहाँ पे देख पाएंगे आपको ऐसे ही वर्क करना पड़ेगा। ये सिंपल से कैप्चा रहते हैं, आपको यहाँ पर मैच करने होते हैं, ठीक है। और आप यहाँ पे कैप्चा एंट्री पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप इस वाले पेज पर आ जाएंगे जहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि आपको यहाँ पर वर्क करना है अब, ठीक है। और यहाँ पर करंट रेट वगैरह क्या चल रहा है, करंट रेट क्या है और ये कैप्चा रेट क्या है और टुडे आप जो अर्निंग करते हैं वो क्या है, तो यहाँ पर सारी शो होती है, आप यहाँ पर खुद देख पाएंगे। और यहाँ पर कैप्चा कैसे फिलअप करना है, तो यहाँ पर सबसे बड़ी बात तो आप लोगों की स्पीड अच्छी होनी चाहिए टाइपिंग की, और यहाँ पर नेटवर्क स्पीड भी काफ़ी अच्छी होनी चाहिए, तभी यहाँ पे कैप्चा जल्दी से आते हैं। तो कैप्चा जैसे कि कैप्चा आया तो यहाँ पर टाइमर चालू रहता है, टाइमर रहता है सोलह सेकेंड, सोलह सेकेंड का ही है इसमें अभी, सोलह सेकेंड या बीस सेकेंड, क्योंकि इससे ज़्यादा इसमें कैप्चा फिलअप करने का टाइमिंग ज़्यादा नहीं रहता है। यदि आप इस टाइमिंग में आप नहीं कर पाते हैं तो फिर टाइम आउट आ जाएगा, आप इसको फिर से करना पड़ेगा, मतलब दूसरा कैप्चा आएगा, यही कैप्चा आपके लिए फिर से नहीं आएगा, ठीक है। तो एक कैप्चा हो गया, तो इसके बाद देखेंगे तीनों कैप्चा दिए हुए हैं यहाँ पे वन बाय वन यहाँ पर आते रहते हैं। जैसे एक ख़त्म हो गया तो उसके बाद नेक्स्ट आएगा, नेक्स्ट नेक्स्ट करके आते, ठीक है। इसके बाद हमें क्या देखना है कि इसके बाद हम देखेंगे कि और यहाँ पर कैप्चा आ रहे हैं या फिर नहीं आ रहे हैं। वैसे यहाँ पर कैप्चा आते रहते हैं, ठीक है। आपको यहाँ पर वर्क करते रहना है, आप जितना टाइम यहाँ पे देंगे आपकी उतनी अर्निंग यहाँ पे होगी, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे देखें जैसे कि ये वाला कैप्चा कम करने के बाद हम अब नेक्स्ट देखेंगे कि आप लोगों को फ़ोन पे कैसे करना है, तो मैं फ़ोन पे बताऊँगी, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे बाकी एक कैप्चा देख लिया तो सभी लोग कर पाएंगे कैसे, और यहाँ पे जो कैप्चा दिया रहता है आपको बिल्कुल सही सही भरना होता है, ठीक है। अब हमने यहाँ पे देख लिया, अब हम यहाँ पे देखेंगे कि आपको अपने फ़ोन पर कैसे करना है। तो आपके लिए ऊपर शो हो रहा होगा जहाँ पर जो ऊपर लाइन दी हुई है डैशबोर्ड पर, ठीक है। तो हम ऊपर देखेंगे कि जो कैप्चा एंट्री डाउनलोड ऐप, तो हमें यहाँ पर ऊपर क्लिक करना है डाउनलोड ऐप पर, ठीक है। तो हम यहाँ पर ऊपर डाउनलोड ऐप पर क्लिक करेंगे।
ठीक है, यहाँ पर आपके लिए ऑप्शन है डाउनलोड ऐप का, तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके लिए ऑप्शन आएगा कि आप यहाँ से अपने फ़ोन पर डाउनलोड कर सकते हैं। जो वर्जन है वो आपके फ़ोन में भी चलेगा, आप यहाँ से भी वर्क यहाँ पे आसानी से कर पाएंगे। ठीक है, तो एंड्रॉयड ऐप है, आप इसे फ़ोन में रख सकते हैं और यहाँ से वर्क कर सकते हैं यदि आप लैपटॉप पर वर्क नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि फ़ोन में वर्क करना इजी रहता है क्योंकि हर टाइम हम उसे अपने हाथ में लिए रहते हैं और कहीं पर भी इसे वर्क कर सकते हैं। ठीक है, अब क्या करना है, सबका लास्ट क्वेश्चन रहता है यहाँ पर पे आउट कैसे मिलेगा। तो हम अब सबसे पहले हम लोगों ने देखा था कि इसे लॉग आउट करना पड़ेगा क्योंकि एक आईडी पर हमें पेमेंट मिलता है और एक पर हमें वर्क करना होता है। ठीक है, तो हम इसे पहले लॉग आउट कर चुके हैं और अब हम जो नेक्स्ट वाली आईडी है उस पर हम पेमेंट लेंगे। तो पहले वाली आईडी को हम लॉग आउट कर चुके हैं, अभी जो सेकंड वाली आईडी है तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर ऑप्शन है पेमेंट के लिए, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। ठीक है, और आप यहाँ से आप अपने अर्निंग देख देख पाएंगे कि आपको अर्निंग कितनी हुई है और आपने रिसीव कितना किया है, आप कितनी बार ले चुके हैं अर्निंग, तो आपको वो भी यहाँ पे शो होता है। और आपको यहाँ पे पेमेंट कैसे लेना है वो हम यहाँ पे देखेंगे, क्योंकि ये सब तो आप भी कर लेंगे। ठीक है, तो पेमेंट का ऑप्शन है तो आप पेमेंट यहाँ पे देखेंगे कि कैसे लेना है। तो हम यहाँ पर पेमेंट में रिक्वेस्ट पेमेंट करेंगे। नीचे का जो ऑप्शन रहता है रिक्वेस्ट पेमेंट का, इस पर हम क्लिक करेंगे तो आपके सामने नीचे ऑप्शन शो हो रहे हैं। और जो यहाँ पे तीन ऑप्शन है सिलेक्ट करने के लिए, तो आप किसी इनमें से किसी एक पर आप सिलेक्ट करेंगे और इसके बाद आपके सामने ऑप्शन आएगा कि आपको किसके थ्रू यहाँ पर जो इनकम है, पे आउट है वो लेना है। तो आपके लिए यहाँ पर बैंक का भी ऑप्शन है, आप इंडियन बैंक में ले सकते हैं या या फिर आप किसी और से भी लेना चाहते हैं तो आप वहाँ पे भी ले सकते हैं। बाकी आप इंडियन बैंक से लीजिए, काफ़ी इजी रहता है आप लोगों के लिए लेना। ठीक है, तो और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने नीचे ऑप्शन आएंगे, आपको अपनी बैंक डिटेल्स फिलअप करनी पड़ेगी। तो ये नीचे ऑप्शन है, यहाँ पर आपको बैंक डिटेल्स यहाँ पर फिलअप करनी है। ठीक है, तो जैसे ही आप यहाँ पर फिलअप करने के बाद आप सेव पर क्लिक कर देंगे। ठीक है, और इसके और ऐसे ही आप यहाँ से आप अपने इनकम ले पाएंगे। जैसे यहाँ पर सारी डिटेल्स हैं, अकाउंट होल्डर का नाम क्या है, अकाउंट नंबर क्या है और कौन सी ब्रांच है, आईएफएससी कोड क्या है और बैंक एड्रेस क्या है, वो सब आपको यहाँ पे फिलअप करके सेव कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे सेव करेंगे तो आपके अकाउंट में बैलेंस आ जाएगा और आप यहाँ पे कितना पे आउट ले सकते हैं, तो मिनिमम वन डॉलर पे भी आप यहाँ पे पे आउट ले सकते हैं। ठीक है, आपको ज़्यादा वेट नहीं करना है कि आपको काफ़ी वर्क करना है, उसके बाद आपको यहाँ से पे आउट मिलेगा। ठीक है, इसके बाद यदि आपकी कोई क्वेरीज रहती है तो एफ ए क्यू जो ऑप्शन रहता है वहाँ पर भी आप डिटेल्स यहाँ से निकाल सकते हैं, चेक कर सकते हैं कि यदि आपको कोई कहीं प्रॉब्लम आ रही है वर्क करने में या फिर पे आउट लेने में, तो आप यहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं। ठीक है, और इसके बाद इसमें और क्या प्रॉब्लम है तो आप लोगों ने देख लिया कि आपको आईडी दो बनानी है, एक पर आपको वर्क करना होता है और दूसरे पे आपको पे आउट लेना होता है। और यदि आप पासवर्ड भूल जाते हैं तो आप फॉरगेट पासवर्ड करके आप यहाँ से वापस अपना पासवर्ड ले सकते हैं, ठीक है। क्योंकि आप आप फिर से यहाँ पे अकाउंट बनाएंगे तो उसमें प्रॉब्लम आती है, क्योंकि एक बार हम अकाउंट बना चुके होते हैं तो हम सिंपल से यदि आप पासवर्ड भूल चुके हैं तो आप फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करके आप यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों इसके अलावा भी आपकी कोई क्वेरी या कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके वहाँ पे भी आप मुझे डीएम कर सकते हैं। वहाँ पे आप लोगों को रिप्लाई मैं करती हूँ, इंस्टा और कमेंट्स में भी आपको रिप्लाई मैं करती हूँ, ठीक है। और दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इस वीडियो में इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।